जय हिंद प्यारे छात्रों, आप सभी प्यारे छात्रों का स्वागत है। आप सभी प्यारे छात्र B.Sc Agriculture 4th Semester में फर्स्ट पेपर जो आपका है crop production in Rabi crop, इस क्रॉप के आज इस पेपर के बारे में डिस्कशन करेंगे। आपको कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन बताएंगे, महत्वपूर्ण क्रॉप के बारे में बताएंगे। देखिए, इसमें आपको रबी क्रॉप में cereal crop, pulse crop, oil crops के बारे में पढ़ना है। इसमें सीरियल क्रॉप में तो सीरियल क्रॉप में सबसे महत्वपूर्ण जो क्रॉप है वो आपका व्हीट क्रॉप। इसमें थोड़ा सा हम सीरियल क्रॉप में देख लेते हैं कि सीरियल क्रॉप में कंटेंट क्या क्या होता है। तो इसमें लगभग अट्ठावन से बहत्तर परसेंट कार्बोहाइड्रेट होता है, आठ से तेरह परसेंट तक प्रोटीन होता है, दो से पाँच परसेंट तक इसमें फैट होता है और इस तरीके से दो से दस परसेंट तक इसमें फाइबर की भी मात्रा होती है। और इस तरीके से लगभग तीन सौ दस से तीन सौ पचास किलो कैलोरी पर ग्राम ग्रेन से लगभग ऊर्जा भी मिलता है। तो बेटा देखते हैं कि रबी क्रॉप में सबसे महत्वपूर्ण जो सीरियल क्रॉप है वो होता है बेटा व्हीट का, मीन्स गेहूँ का। गेहूँ का बॉटनिकल नेम आप जब जानते हैं तो ट्रिटिकम एस्टिवम होता है। इसका ट्रिटिकम एस्टिवम, ट्रिटिकम ड्यूरम अलग अलग होता है। अभी आपको हम क्लासिफिकेशन बेटा आगे बताते हैं। इसका जो फैमिली होता है वो ग्रेमनी या पोएसी, दोनों फैमिली से बिलोंग करता है। इसका अगर आप बेटा देखेंगे कि वर्जिन प्लेस कहाँ है, तो वर्जिन प्लेस इसका साउथ वेस्ट एशिया, या इसका हम साउथ वेस्ट एशिया, या आप देख सकते हैं कि साउथ वेस्ट एशिया इसका वर्जिन प्लेस के रूप में माना जाता है। अगर हम आगे देखेंगे कि गेहूँ के अलग-अलग वैरायटीज़ के रूप में अगर इसकी हम क्लासिफिकेशन की बात करते हैं बेटा, तो क्लासिफिकेशन में सबसे पहला है कि आपका डिप्लॉयड वैरायटी और हैप्लॉयड वैरायटी में, इसमें सबसे पहला आपका है ट्रिटिकम एस्टिवम। जो ट्रिटिकम एस्टिवम जो वैरायटी सबसे ज़्यादा ट्रिटिकम एस्टिवम की खेती की जाती है और ट्रिटिकम एस्टिवम सबसे ज़्यादा आप ये मान के चलिए बेटा कि कम से कम नब्बे प्रतिशत क्षेत्रों में ट्रिटिकम एस्टिवम की खेती की जाती है। और ट्रिटिकम एस्टिवम ये एक इरिगेटेड वीट वैरायटी है, वीट्स की वैरायटी है। और ये आप इसमें देखेंगे तो इससे गुड मेकिंग चपाती मतलब रोटी अच्छी बनती है और बेकरी के जो भी प्रोडक्ट्स हैं वो भी अच्छे मात्रा में तैयार होते हैं। और इसको अगर हम देखेंगे तो इसमें मैक्समान या डार्फ वैरायटी इसको डेवलप जो किया गया है, तो जो डार्फिंग जीन है वो है नोरिन टेन, जिसको इंट्रोड्यूस्ड किया है इंडिया में डॉक्टर एनी बोरलॉग मिस जो डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन जी के मिस कह सकते हैं उनके सहयोग से ये यहाँ पर डेवलप हुआ है, जिसमें अलग-अलग वैरायटियाँ लोग देख सकते हैं, अलग-अलग वैरायटियाँ यहाँ पर इरिगेटेड क्षेत्र के लिए हुई हैं। उसके बाद में बेटा आपका है ट्रिटिकम ड्यूरम। ट्रिटिकम ड्यूरम को अगर देखें तो इसका क्रोमोसोम नंबर होता है टू एन बराबर ट्वेंटी एट। और इस तरीके से इस गेहूं से अगर आप इस वैरायटी से अगर आप देखेंगे तो सूजी या सेवई ये सब आसानी से बनाया जा सकता है। ट्रिटिकम ड्यूरम की अगर हम बात करते हैं बेटा क्षेत्र की, तो लगभग बारह प्रतिशत क्षेत्रों में ट्रिटिकम ड्यूरम की खेती की जाती है। और कौन-कौन से प्रदेश इसमें भारत में मुख्य रूप से मध्य प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र के कुछ भागों में इस प्रजाति की खेती प्रमुख तौर पर की जाती है, तो ट्रिटिकम ड्यूरम के रूप में। बेटा अगला आता है कि ट्रिटिकम डाइकोकम, ट्रिटिकम डाइकोकम की खेती, इसका क्रोमोसोम नंबर होता है बेटा टू एन बराबर ट्वेंटी एट। और इससे हम उपमा मतलब जो साउथ इंडियन डिश होता है इसमें खासकर उपमा इससे आसानी से या ज़्यादातर इसे बनाया जाता है। इसकी खेती महाराष्ट्र, कर्नाटक, तमिलनाडु, इन क्षेत्रों में ज़्यादातर किया जाता है। अगर इसका देखें बेटा कि जियोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन की बात करते हैं तो जियोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन में भारत में अगर देखा जाए तो भारत गेहूँ के उत्पादन के दृष्टिकोण से विश्व में द्वितीय स्थान है। प्रथम स्थान आप लोग जानते हैं कि चीन का है। भारत में अगर देखें तो सबसे ज़्यादा गेहूँ का उत्पादन वो उत्तर प्रदेश है, उसके बाद मध्य प्रदेश, फिर पंजाब, इन क्षेत्रों में। उत्तर प्रदेश और पंजाब और हरियाणा ये सब अग्रिम राज्य हैं गेहूँ के उत्पादन के लिए। अगर देखें कि प्रति हेक्टेयर उत्पादक के उत्पादकता के दृष्टिकोण से कौन सा है तो ये बेटा है आपका मीन्स पंजाब। और इस तरीके से अगर आप इसमें कंटेंट के बारे में देखते हैं या इसके इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस के बारे में हम लोग देखते हैं तो गेहूँ के दाने में ग्लूटीन नामक प्रोटीन पाया जाता है जो चपाती बनाने के लिए सबसे अच्छा रहता है। और इसकी अगर बात करते हैं तो गेहूँ के अगर देखें तो इसमें प्रोटीन अच्छे मात्रा में होता है, जो बच्चों में होने वाला कुपोषण या इस सबके दूर करने में अच्छा होता है। इसमें लगभग 10 से 12 परसेंट आपको बताया कि जो ग्लूटीन प्रोटीन काफ़ी मात्रा में होता है। और जो इसका बाई प्रोडक्ट में जिसको हम स्ट्रा या भूसा कहते हैं, वो पशुओं के लिए मीन्स लाइव स्टॉक के लिए एक कह सकते हैं उसके लिए भोजन का या राशन का कार्य करता है। और इसके ग्रेन जो खाने के लिए चोकर भी पशुओं के राशन के लिए या अन्य बेकरी प्रोडक्ट भी इससे आप आसानी से तैयार कर सकते हैं। तो ये चीज़ होता है। सॉइल रिक्वायरमेंट, अगर सॉइल रिक्वायरमेंट की बात करते हैं तो बेटा गेहूँ के लिए बढ़िया क्ले लोम सॉइल या लोम मीडियम सॉइल या ब्लैक सॉइल इसके लिए अच्छी मानी जाती है, अच्छा है। क्लाइमेट रिक्वायरमेंट की अगर बेटा बात करते हैं तो क्लाइमेट इसके लिए जैसे अभी हम जर्मिनेशन के लिए बात करते हैं तो 20 से 22 डिग्री सेल्सियस ये बहुत अच्छा टेम्परेचर रहता है गेहूं के जर्मिनेशन के लिए। ग्रोथ के लिए 18 से 20 डिग्री सेल्सियस तापक्रम इसके लिए अच्छा होता है। तो इसलिए क्योंकि अलग-अलग स्टेज में अलग-अलग इसके टेम्परेचर की इसमें आवश्यकता होती है। और अगर देखें तो सोइंग के टाइम थोड़ा सा मॉइस्चर ठीक ठाक हो सॉइल में, टेम्परेचर भी ह्यूमिडिटी लो होना चाहिए, सारी चीज़ें ठीक हो। तो इस प्रकार से गेहूँ के अगर देखें कि कल्चरल प्रैक्टिसेस में तो लैंड प्रिपरेशन भूमि की, तो लैंड प्रिपरेशन में भूमि को आप लोग जानते हैं कि तैयार कैसे करते हैं। तो अगर जो खरीफ सीजन की क्रॉप जो तैयार हुई है उस खरीफ सीजन की क्रॉप के बाद फिर आप उसकी मिट्टी पलट वाले हल से जुताई करके फिर एक दो बार जुताई करके पाटा लगा करके और आप उसमें बुआई कर सकते हैं रबी सीजन की मीन्स गेहूँ की। या आप देखते हैं कि आजकल जीरो टिलेज के द्वारा भी बुआई हो रहा है, तो जीरो टिलेज मीन्स जो भी पिछले फसल का जो अवशेष है उसी में सीधा बीज की बुआई कर दिया जाए तो क्या हो जाएगा, जीरो टिलेज। क्योंकि भारत में अगर देखा जाए सबसे ज़्यादा जो अपनाया जाने वाला क्रॉप प्रोडक्शन है वो आपका है पैडी प्लस वीट। तो वीट और पैडी ज़्यादा है तो इसलिए बेटा आप लोग गेहूँ और धान, तो धान के बाद सीधा आप जीरो टिलेज से या जुताई गुड़ाई करके भी अच्छी तरीके से आप उसकी बुआई कर सकते हैं। अब इसमें देखते हैं बेटा कि सोइंग टाइम, सोइंग टाइम के लिए इंपॉर्टेंट अगर इसमें देखेंगे कि गुड कब अच्छी मात्रा में इसका हम बुआई कर सकते हैं तो सोइंग टाइम के लिए अराउंड अगर 22 23 डिग्री सेल्सियस तापक्रम है तो उस टाइम बड़े अच्छे तरीके से कर सकते हैं। और ये टेम्परेचर लगभग पंद्रह नवंबर तक बना रहता है तो पंद्रह अक्टूबर से पंद्रह नवंबर तक अच्छे कर सकते हैं। मीन्स अगर टाइम आप सोइंग, अगर अर्ली सोइंग करना फ़र्स्ट वीक ऑफ़ नवंबर आप कर सकते हैं। इसके लिए कौन कौन सी रिकमेंडेड वैरायटीज़ हैं उसको भी टाइमली सोइंग करना है तो 10 से 15 नवंबर तक आप कर सकते हैं। ये भी बहुत अच्छा टाइम होता है। इस समय भी इन प्रकार की प्रजातियों का लेट लेट सोइंग ज़्यादा 25 नवंबर से लेकर के 15 दिसंबर तक ये गेहूँ का लेट सोइंग होता है। इसमें जैसे लोकनाथ हुआ या जी डब्ल्यू चालीस है, जी डब्ल्यू एक सौ बीस, जी डब्ल्यू एक सौ तिहत्तर, इन सब वैरायटियों का आप अच्छे तरीके से उपयोग कर सकते हैं। अगर देखा जाता है कि अनइरिगेटेड वीट मीन्स जहाँ पर बहुत कम पानी हो अगर, तो इसमें अक्टूबर से लेकर के और नवंबर में इस गेहूं की बुआई कर दी जाती है। इसके लिए भी अलग अलग वैरायटियाँ और उनका जो प्रोडक्शन है वो दिया गया। सोइंग मेथड में अगर बेटा अगर इरीगेटेड वीट है तो सिंचाई अगर करना है तो उसके लिए क्या करना है, हमको सीड ड्रिल से अगर बो देंगे तो सीड ड्रिल में थोड़ा सा ये रहता है कि बीज अच्छे तरीके से हो जाता है और इसका जो डेप्थ की बात करते हैं वो चार से पाँच सेंटीमीटर गहराई तक इसको आसानी से आप बो सकते हैं, डेप्थ बो सकते हैं। तो सीड ड्रिल एक अच्छा मेथड होता है। अगर हमको अनइरिगेटेड में भी तो बाई ड्रिल मेथड या सीड should be drilled पाँच से सात सेंटीमीटर गहराई तक इसमें होना चाहिए कि जिससे नमी पर्याप्त मात्रा में मिल जाए। तो इस तरीके से ब्रॉडकास्टिंग से आप भी गेहूँ को बो सकते हैं, ड्रिलिंग मेथड, ब्रॉडकास्टिंग, या आप कह सकते हैं ये दो मेथड सबसे अच्छा है, या बिहाइंड प्लाऊ देसी हल के पीछे, ये सब भी आप मेथड अपना सकते हैं इसमें। और अगला इसमें आता है स्पेसिंग। तो स्पेसिंग अगर इरिगेटेड वीट है तो उसमें स्पेसिंग आप 22 उसमें रो मतलब एक प्लांट रो से रो की दूरी ये आप कर सकते हैं लगभग साढ़े बाईस सेंटीमीटर, ये आसानी से अच्छा रहता है अगर अच्छी सॉइल है तो इसके लिए कर सकते हैं। और प्लांट टू प्लांट डिस्टेंस उसमें बहुत ज़्यादा मेंटेन, लेकिन row to row distance maintain करना ये ज़रूरी होता है। अगर अनइरिगेटेड क्षेत्र है तो वहाँ पर जो रो टू रो है वो थर्टी सेंटीमीटर की दूरी को आपको करना होता है। बात करते हैं बेटा सीड रेट की, तो सीड रेट में अगर आप बात करेंगे तो सीड रेट इसमें प्रमुख तौर पर अगर टेस्ट बेस उसका टेस्ट वेट क्या होता है आप लोग जानते ही हैं कि टेस्ट वेट में जिस अगर वन थाउजेंड ग्रेन का जो वेट होता है उसी को हम टेस्ट वेट के रूप में मानते हैं। तो इसमें अड़तीस से चालीस ग्राम तक इसका जो टेस्ट वेट अगर है तो आप हंड्रेड के जी सीड पर हेक्टेयर के दर से आप बो सकते हैं। वहीं पर अगर पैंतालीस परसेंट पैंतालीस ग्राम तक उसका टेस्ट वेट है तो 125 किलोग्राम सीड आप बो सकते हैं। अगर आपको ब्रॉडकास्टिंग बोना है तो उसके लिए भी 120 से 125 के जी सीड रेट बोना है। अगर आप लेट सोइंग बो रहे हैं तो उसमें भी 125 से 30 140 के जी तक आप उसमें यूज़ कर सकते हैं। वहीं पर अगर अनइरिगेटेड वीट है बेटा तो उसके लिए 60 के जी पर हेक्टेयर इसके लिए बहुत अच्छा है। सीड को ट्रीटमेंट कर लेना, मतलब बीज को बोने से पहले उपचारित कर लेना। सीड ट्रीटमेंट मीन्स जैसे फंजीसाइड लाइक जैसे आप देखते हैं कि कैप्टान थायरान, इसका एच दी रेट आप यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो एच दी रेट आप ज़ीरो ग्राम इसमें आप आसानी से कर सकते हैं। तो इस प्रकार से इसका आप आसानी से ट्रीटमेंट भी इसके सहायता से कर लेंगे। अगर बीज को ट्रीटमेंट कर लेंगे तो बीज का डेथ होने का या उसको ख़राब होने का ये थोड़ा सा पंगा ख़त्म हो जाएगा। मैनवर एंड फर्टिलाइज़र की बात करते हैं तो अगर इरीगेटेड वीट है तो बोनी के लगभग तीस दिन पहले ही टेन दस टन पर हेक्टेयर की दर से उसमें दस टन पर हेक्टेयर की दर से उसमें बेटा एफ़ I am का प्रयोग कर देना चाहिए। आगे की बात करते हैं, इसमें अगर आप देखेंगे तो इसमें प्रमुख तौर पर एन पी के मतलब साठ साठ और इस तरीके से फिर आपका एन पी में और फिर नाइट्रोजन साठ ज़ीरो और फिर साठ एक सौ एक सौ बीस और साठ, मतलब कहने का अर्थ क्या है कि स्टेज किस स्टेज पे करते हैं तो पहला आपको बेसल, तो बाद में फिर उसके बाद में सेकंड स्टेज में twenty to twenty five days means first irrigation के टाइम आप केवल नाइट्रोजन का जो भी नाइट्रोजनस फर्टिलाइजर्स है उसका उपयोग कर सकते हैं। फिर उसमें 120 किलो और 60 मतलब ये पूरा इसका डोज है, इतने डोज में इसका उपयोग कर लेते हैं। तो इस प्रकार से यहाँ पर अगर देखा जाता है कि at sowing time phosphorus and potash का फुल डोज एंड नाइट्रोजन का हाफ डोज उसका प्रयोग कर सकते हैं। और अगर ठीक ठाक अगर जिंक की डिफिशियंसी दिख रही है तो 25 K G Z N S O four means zinc sulphate का भी उपयोग आप कर सकते हैं। इस चीज़ में आप देख सकते हैं। सॉइल अगर साल्ट अफेक्टेड है तो उसमें लगभग 1.25 टन उसमें आप 1.25 टन उसमें आप जिप्सम का भी उपयोग कर सकते हैं, ये भी है। नहीं तो वैसे भी 160 और 120, 60 और 60 के जी ये सही मात्रा में है जो आप उपयोग कर सकते हैं एन पी के। अनइरिगेटेड है तो उसमें आप एन पी एन पी के तीनों के मात्रा कमी प्रयोग करते हैं। अगला आता है कि इरिगेटेड वीट अगर है तो उसमें इरिगेशन, सॉरी अगला पॉइंट आता है इरिगेशन। तो इरिगेटेड वीट है तो उसके लिए कौन कौन से, एक भी क्वेश्चन साइड में भी बेटा पूछा जा सकता है। तो इरिगेशन की कौन कौन सी अवस्था होती है, तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण एक टेबल आप कह सकते हैं कि आपके लिए साबित हो सकता है। इसमें जैसे सी आर आई स्टेज या फिर टिलिंग स्टेज, फिर जॉइंटिंग स्टेज, फिर आपका यहाँ पर boot stage, milk stage, drought stage, इस तरीके से इन स्टेज में कुल मिलाकर के छः सिंचाई जो क्रिटिकल सिंचाई के रूप में आप कह सकते हैं। तो 18 से 21 दिन बाद, 35 से 40 दिन बाद, 55 से 50 दिन बाद, पैंसठ दिन बाद, 75 से 80, 90 से पंचानवे दिन में इस तरीके से आप इसका उपयोग कर सकते हैं। तो ये आपका अच्छा एक इरिगेशन शेड्यूल हो सकता है। इस शॉर्ट में भी पूछेगा तो बेटा उसको आप लोग लिख दीजिएगा। यहाँ पर लिखा है कि फर्स्ट इरिगेशन अगर एक ही इरिगेशन है तो उसको हम 21 दिन वाले पे करेंगे। अगर दो इरिगेशन किसान करना चाहता है उसके बाद दो इरिगेशन उपलब्ध है तो एक सी आर आई स्टेज और फ्लावरिंग स्टेज, इन दो स्टेज पे करना जरूरी होता है। वहाँ पर C R I stage, jointing stage और फ्लावरिंग स्टेज, ये तीन इसके लिए अगर पॉसिबल थ्री इरिगेशन हो तो तीन इरिगेशन कर देना चाहिए। अगर चार हो तो C R I stage, jointing stage, boot stage, flowering, milking stage, इन सब स्टेज पर सिंचाई करना चाहिए। अनइरिगेटेड एरिया है तो उस पर अपना अकॉर्डिंग टू नहीं तो तीस से पैंतीस दिन में कम से कम एक सिंचाई ज़रूर कर देना चाहिए। ये चीज़ इसमें ध्यान रखते हैं। उसके बाद में फिर वीट कैसे कहते हैं, या इंटरकल्चरिंग एंड वीडिंग मतलब खरपतवार नियंत्रण। खरपतवार नियंत्रण के लिए भी अगर इरीगेटेड एरिया है तो उसमें अगर कौन कौन से कॉमन खरपतवार जम रहे हैं तो उसका भी आप अगर चौड़ी पत्ती वाला तो टू फोर डी का कर दें। अगर वहाँ पर गेहूँ का मामा है तो उसमें आइसोप्रोटेरान का आप यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से, या अगर आपको प्री इमरजेंस दवा यूज़ करना है तो पेंडामेथिलिन का आप उपयोग कर सकते हैं। तो ये सब भी इसमें आप लिख दीजिए और ये भी आपके लिए प्रयोग हो सकता है। तो डिजीज़ वगैरह बच्चा आपके इसमें है नहीं, क्रॉप में डिजीज़ पेस्ट आपको इसमें पढ़ना नहीं है। अगला आपका सीधा इसमें यील्ड, यील्ड आप देखते हैं कि इरीगेटेड एरिया है कि अनइरीगेटेड एरिया है, तो दोनों में यील्ड की मात्रा भी आप देख लेंगे। इसी में बेटा आ गया आप जैसे बारले, बारले क्रॉप में भी, तो बारले का बॉटनिकल नेम होता है हॉर्डियम वल्गेयर। इसका भी यहाँ पर ग्रेमनी किस फैमिली से, ग्रेमनी या फैमिली, ग्रेमनी या पोएसी फैमिली से बिलोंग करता है। तो इन दोनों फैमिली से ये बिलोंग करता है। इसका बेटा अगर वर्जिन प्लेस देखेंगे तो एशिया या इथोपिया या इसका वर्जिन प्लेस यहाँ पर है, तो इसके बारे में देख लेते हैं। अगर बेटा देखते हैं कि जियोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन में तो इनवर्ड रसिया में सबसे ज़्यादा इसकी खेती की जाती है। इसके बाद और वगैरह भी इसमें भी इसकी खेती प्रमुख तौर पर की जाती है। तो सीरियल क्रॉप में गेहूँ के बाद अगर देखा तो इसका भी एक प्रमुख स्थान होता है यहाँ पर। आप लोग अगर इसे देखें तो इसका भी जियोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन ये भी सभी क्षेत्रों में लगभग इसकी खेती प्रमुख तौर पर की जाती है। और भारत में अगर देखें तो उत्तर प्रदेश में इसका प्रथम स्थान है, प्रथम स्थान है खासकर बारले का। इकोनॉमिक इंपॉर्टेंट में अगर देखते हैं तो आप देखते हैं कि फूड ग्रेन के लिए इसका अच्छा उपयोग किया जाता है और एरिड और सेमी एरिड रीजन में इसको आसानी से उगाए भी जाते हैं। तो बारले का आप देखें तो लाइव स्टॉक, पोल्ट्री, इन सब में अच्छे तरीके से उपयोग किया जाता है। और उसके बाद में इसकी चपाती भी बनाई जाती है और इसका सतुआ भी, जो का सत्तू भी बना करके लोग खाते हैं, इसका भी ज़्यादातर फूड ग्रेन के रूप में इसका उपयोग किया जाता है। जो भी इसका एक्स्ट्रा या बाई प्रोडक्ट होता है, बाई प्रोडक्ट के रूप में इसके इंडस्ट्रियल के क्षेत्रों में भी या जो आप कह सकते हैं कि लाइव स्टॉक में भी इसका उपयोग किया जाता है। इसमें अगर हम न्यूट्रिटिव वैल्यू के तौर पर देखेंगे तो इसमें नमी बारह परसेंट तक, प्रोटीन की अगर बात करते हैं तो लगभग उसमें भी ग्यारह से पंद्रह परसेंट तक एल्बुमिनाइट्स प्रोटीन इसमें पाया जाता है। कार्बोहाइड्रेट की बात करते हैं तो बेटा लगभग पचहत्तर परसेंट तक इसमें लगभग आप देखेंगे तो सेवेंटी फाइव परसेंट तक इसमें कार्बोहाइड्रेट भी प्रेजेंट होता है। प्रोटीन को मैंने बताया बेटा आपका कि लगभग ग्यारह से पंद्रह परसेंट तक इसमें प्रोटीन भी होता है। मॉइस्चर की बात करते हैं लगभग बारह परसेंट इसमें मॉइस्चर भी प्रेजेंट होता है। अगर हम देख लेते हैं कि इसके बॉटनिकल करेक्टर को थोड़ा सा, तो इसके दाने को क्या बोलते हैं, कैरियोप्सिड बोलते हैं। ये क्या होता है, सेल्फ पॉलिनेटेड क्रॉप होता है। इसके पुष्पक्रम को क्या बोलते हैं, स्पाइक या हेड के नाम से जानते हैं। तो इस तरीके से एक चीज़, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट इसमें और होता है कि जो बार्ले होता है ये लवणता और क्षारता को सहन करने के लिए बहुत अच्छी क्रॉप होती है। और ये क्या होता है कि इसका उपयोग सबसे ज़्यादा अगर देखा जाए तो माल्ट के रूप में इसका उपयोग किया जाता है। और क्योंकि इसका अल्कोहल बियर वर जो बनाया जाता है उसमें ज्वार का बहुत ज़्यादा उपयोग किया जाता है। ये भी एक इंपॉर्टेंस के रूप में आप जा सकते हैं। सॉइल की रिक्वायरमेंट में देखेंगे तो लगभग वीट के जैसा इसका भी रिक्वायरमेंट है, वही लगभग है। लैंड प्रिपरेशन लगभग तीन से चार बार जुताई, देसी हल से जुताई करके मिट्टी को बराबर करके वो सब प्रयोग, वो भी आप जानते हैं। इसका सोइंग टाइम, तो सोइंग टाइम बेटा आप लोग जान लीजिए जितना रबी क्रॉप है सब लगभग पंद्रह अक्टूबर से पंद्रह नवंबर के मध्य में उसकी बुआई की जाती है। तो वो भी आपके लिए एक अच्छा भी स्पेसिंग में लगभग जितना गेहूँ का उसका इतना भी इसका भी है, तो वही चीज़ है बेटा इसमें।
इसमें भी बाईस दशमलव पाँच सेंटीमीटर बढ़िया कर रखते हैं। सीड रेट की अगर बात करते हैं तो बेटा इसमें पचहत्तर से अस्सी के जी लगभग सीड रेट की आवश्यकता होती है। अगर इरीगेटेड कंडीशन, अगर अनइरीगेटेड कंडीशन तो लगभग हंड्रेड के जी सीड रेट की आवश्यकता होती है। सीड ट्रीटमेंट उसमें बीटा वैक्स इन सब के बाविस्टीन इन सब की सहायता से as the rate two gram पर के जी सीड की सहायता से इसको हम उपचारित कर सकते हैं। मैनुअल फर्टिलाइजर की अगर बात करते हैं तो लगभग इसमें कंपोस्ट बेटा वो आठ से दस टन कंपोस्ट की आवश्यकता होती है। एनपीके की बात करते हैं तो लगभग नाइट्रोजन चालीस से साठ के जी पर हेक्टेयर और फास्फोरस जो लगभग ट्वेंटी के जी पर हेक्टेयर की लगभग ज़रूरत होता है। इरीगेशन भी लगभग वही है, दो से तीन इरीगेशन इसके लिए बहुत है। इंटरकल्चर में देखें, बेडिंग अगर देखेंगे तो जैसे गेहूँ का है उस तरीके से इसका भी डिजीज और पेस्ट इसमें आपको पढ़ना नहीं है। हार्वेस्ट यील्ड का अगर देखें तो देखते हैं तो दो हज़ार से लेकर पच्चीस सौ के जी पर के जी मतलब रेनफेड एरिया में अगर है तो इरीगेटेड एरिया तो इसमें लगभग पाया जाता है। ये सब इसके लिए बहुत है महत्वपूर्ण। वैरायटी वगैरह बेटा आप लोग इसमें देख ही लेंगे, सामान्य वैरायटी जो है कि कौन कौन सी वैरायटियाँ होती हैं उस वैरायटी के बारे में भी आप लोग जान लेंगे, वो भी आपको क्लियर हो जाएगा आसानी से। आगे हम लोग देखते हैं बेटा कि पल्स में, पल्स में कौन कौन से क्रॉप्स आते हैं। पल्स लिए आप लोग जानते हैं, सबसे पहले हम लोग देखते हैं चिकपी मतलब ग्राम के बारे में देखते हैं कि चना। तो बेटा इसमें भी <clears throat> प्रमुख तौर पे अगर आप देखेंगे तो पल्स, पल्स की खेती सबसे मेन इंपॉर्टेंट अगर देखेंगे तो किसके लिए, प्रोटीन के लिए होता है। प्रोटीन इसमें सबसे ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। अगर हम देखेंगे कि इसका बॉटनिकल नेम क्या होता है चना का, जिसको हम मंगल ग्राम के नाम से भी जानते हैं, चिकपी या उस नाम से जानते हैं, तो इसमें सिसर रैटनम इसका बॉटनिकल नेम होता है। इसका फैमिली लेगुमिनेसी या फेबेसी फैमिली से भी बिलोंग करता है, ये भी आप इसमें जान सकते हैं। और इस तरीके से अगर आप देखें इसका उत्पत्ति स्थान तो यहाँ पर बेटा अफगानिस्तान या अफगानिस्तान या पश्चिमी एशिया या दक्षिणी पश्चिमी एशिया भी इसको माना जाता है, इसका वर्जिन प्लेस। उसके बाद में बेटा अगर हम क्लासिफिकेशन की बात करते हैं तो क्लासिफिकेशन अलग अलग करेक्टर के आधार पर इसको क्लासीफाइड किया गया है, इसको उत्पादित इसमें क्लासीफाइड कर सकते हैं। डिस्ट्रीब्यूशन के रूप में अगर आप देखते हैं तो लगभग विश्व में जो पैंसठ प्रतिशत क्षेत्रफल में क्षेत्रफल एवं अस्सी परसेंट चने का उत्पादन भारत में ही किया जाता है, मतलब भारत चने के उत्पादन में अग्रिम स्थान है, अग्रिम स्थान है। राजस्थान देखें तो रबी क्रॉप का एक बहुत ही महत्वपूर्ण फसल के रूप में इसको माना जाता है। और इस तरीके से दलहनी में, दलहनी फसलों में देखा जाए तो अरहर का मुख्य स्थान है। भारत में देखें तो मध्य प्रदेश, राजस्थान सबसे मस्ट पॉइंट में क्या होगा, सबसे पहले इसमें सबसे ज़्यादा मध्य एमपी में, और उसके बाद में फिर कहाँ पे है राजस्थान में, और फिर बेटा किसका है यूपी का। ये प्रोडक्शन का आप कह सकते हैं भारत में इसका प्रमुख तौर पर स्थान है दलहनी फसलों के लिए। अगर आगे बात करते हैं इसका इकोनॉमिक इंपॉर्टेंट, तो आप लोग मैंने पहले पॉइंट में बता दिया कि दलहनी फसल के लिए अगर आप देखेंगे तो लगभग 18 से 20 परसेंट, अठारह से बाईस परसेंट प्रोटीन इसमें प्रमुख तौर पर पाया जाता है। लगभग बहत्तर से सत्तर परसेंट में कार्बोहाइड्रेट भी होता है, चार से दस परसेंट तक इसमें फैट भी और छः परसेंट तक इसमें कर्ड फाइबर और तीन परसेंट तक इसमें ऐसे मिनरल्स की मात्रा भी होते हैं। मिनरल्स में जैसे phosphorus, calcium, magnesium, iron, zinc, ये सब भी प्रमुख तौर पर बेटा पाया जाता है। सॉइल का रिक्वायरमेंट की अगर बात करते हैं तो इसके लिए मीडियम सॉइल बहुत अच्छा होता है, जैसे लोम है, सैंडी लोम सॉइल और बेल एरिक, एरिक, इसमें एरेटेड सॉइल होना चाहिए और जो बढ़िया ड्रेनेज की अच्छी सुविधा हो, इसमें सफिशियंट मात्रा में नमी हो, बहुत ज़्यादा नमी की आवश्यकता नहीं होती है। क्लाइमेट की अगर हम बात करते हैं तो रबी सीजन है तो लगभग फसलों का लगभग क्लाइमेट एक ही होगा, इसमें बहुत ज़्यादा हर क्रॉप में आपको पड़ना नहीं, ये भी आपका कॉमन ही होगा। मतलब ऐसे क्षेत्रों में जहाँ पैंसठ से सौ सेंटीमीटर पर एनुअल बारिश होता हो वहाँ के लिए प्रमुख फसल है। वैरायटी के रूप में अगर हम देखते हैं तो शुभ्रा जैसे काबुली टाइप या बोल्ड सीड टाइप थर्टी फाइव। अब इस समय जैसे आपका है कि उज्ज्वल या आपका चाप या आपका अलग अलग तरीके से इसमें आप देख सकते हैं जो वैरायटीज़ प्रमुख तौर पर उगाई जाती हैं, तो ये भी इसकी अलग अलग वैरायटीज़ भी प्रमुख तौर पर उगाई जाती हैं। इसमें चने में आप लोग देखते हैं कि दो प्रकार का जो देसी या भूरा चना होता है, थोड़ा सा इसमें देख लेते हैं कि देसी या भूरा चना होता है, चना होता है जिसका होता है सिसर नाइट्रम, इसका जो क्रोमोसोम नंबर होता है वो टू एन बराबर फोर्टीन होता है और भारत में लगभग इसी की खेती, ज़्यादा क्षेत्रों में इसी की खेती की जाती है क्योंकि इसमें शाखाएँ अधिक होती हैं सिसर नाइट्रम में और इसका जो बीज होता है वो भूरे रंग का होता है। हर घर में देखते हो कि चना इसी को ज़्यादातर खाया जाता है। इसका आकार छोटा होता है। सीड इंडेक्स अगर देखें तो सत्रह से छब्बीस ग्राम पर हंड्रेड हंड्रेड ग्रेन का इसमें वजन होता है। दूसरा होता है कि आपका सिसर या काबुली, इसमें जो काबुली चना, इसको सफ़ेद चना के नाम से जानते हैं। इसका जो बेटा देखते हैं कि इसका क्रोमोसोम नंबर ये बराबर टू एन बराबर सिक्सटीन होता है। बीजों का आकार इसमें बड़ा और सफ़ेद होता है। इसका उपज देसी में थोड़ा सा कम होता है इसका उपज। और इसका अगर हम सीड इंडेक्स की बात करते हैं तो सीड इंडेक्स भी इसका कम होता है, चौबीस छब्बीस से पैंतालीस ग्राम पर हंड्रेड के जी का पर हंड्रेड दानों का इसका बेटा बीज होता है। तो ये चीज़ भी आप देख सकते हैं। सीड रेट की अगर बात करते हैं, अगर बेटा हम यहाँ पर मैं हाँ सोइंग टाइम, सोइंग टाइम आपका सबका वही होगा, अक्टूबर और नवंबर, मतलब पंद्रह अक्टूबर से पंद्रह नवंबर के बीच में इसकी बुआई अच्छे तरीके से कर दें। मेथड ऑफ सोइंग, और अगर हम ड्रिलिंग ड्रिल मेथड से करते हैं तो लगभग टेन सेंटीमीटर का उसका डेप्थ होना चाहिए, अच्छा मॉइस्चर होना चाहिए, चीज़ होना चाहिए। स्पेसिंग इसमें देखते हैं कि पंद्रह बाईस दशमलव पाँच सेंटीमीटर मतलब रो टू रो हो और प्लांट टू प्लांट इसमें टेन टेन सेंटीमीटर का दूरी हो, इतनी दूरी पे इसको लगा देते हैं। सीड रेट सत्तर साठ से सत्तर के जी पर हेक्टेयर, बेटा इसके लिए बहुत सफिशियंट होता है साठ से सत्तर के जी पर हेक्टेयर की दर से। सीड ट्रीटमेंट इसका अच्छे तरीके से कर सकते हैं, जैसे कार्बनडाजिम दो से तीन ग्राम पर के जी के दर से इसको आप अच्छे तरीके से ट्रीटमेंट करते हैं, जिससे इसमें कोई रोग ना हो। और एक चीज़ और करते हैं इसका ट्रीटमेंट, क्योंकि ये लेग्यूम प्लांट है तो लेग्यूम प्लांट के लिए राइजोबियम कल्चर, राइजोबियम कल्चर क्या करता है कि ये एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को फिक्स करने, करने का काम करता है, तो इसलिए इसमें ये प्रक्रिया कर लेते हैं। अगला देखते हैं बेटा मैन्योर एंड फर्टिलाइजर, क्योंकि ये नाइट्रोजनस फर्टिलाइजर है तो जो एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को फिक्स करता है इसलिए इसमें नाइट्रोजन की मात्रा को कम डालते हैं। तो इसमें ट्वेंटी फाइव के जी नाइट्रोजन और उसके बाद फिफ्टी के जी फास्फोरस, पोटास की बहुत ज़्यादा इसमें आवश्यकता भी नहीं होता है। और अनइरिगेटेड क्षेत्र अगर एरिया है तो उसमें फिफ्टीन के जी नाइट्रोजन और फोर्टी के जी लगभग फास्फोरस की आवश्यकता इसमें प्रमुख तौर पर रहता है। तो ये चीज़ इसमें वही एट ए सोइंग टाइम इसमें जो भी नाइट्रोजन फास्फोरस जो भी इसका डोज है वो डाल देंगे। और अगर देखेंगे कि थोड़ा सा कमी हो रहा है तो इसमें ट्वेंटी के जी पर हेक्टेयर के दर से इसमें ट्वेंटी के जी पर हेक्टेयर के दर से इसमें सल्फ़र का भी उपयोग कर देते हैं। ये भी पॉइंट इसमें बढ़ाया जाता है। और इसके अगर देखेंगे तो इरीगेशन के तौर पर तो इरीगेशन इसमें बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। थ्री इरीगेशन इसमें क्रिटिकल स्टेज तो होता ही है। तो बेटा फर्स्ट इसमें थर्टी डी एस पर, डी एस का मतलब यहाँ पर होता है बेटा डे आफ्टर सोइंग, मतलब बुआई के कितने दिन बाद। तो पहला तो तीस दिन पर, दूसरा जो करते हैं बेटा फ्लावरिंग स्टेज, मतलब पहला ब्रांचिंग, दूसरा फ्लावरिंग, फ्लावरिंग में मतलब पचपन से साठ के जी, सॉरी पचपन से साठ दिन में। और फिर आपका तीसरा इसमें होता है कि पॉड फॉर्मेशन, जो साठ से पैंसठ डी एस में इसका आप सिंचाई करते हैं। और फिर इसमें इंटरकल्चरिंग या विडिंग की बात करते हैं तो विडिंग इसमें नेसेसरी होता है। लगभग चार से छः सप्ताह बाद इसका अच्छे तरीके से निकाई गुड़ाई कर लिया जाता है। ये चीज़ भी थोड़ा सा ध्यान में रखता है। और फिर इसमें जैसे pendimethalin at the rate one K G per hectare के दर से प्री इमरजेंस दवा है, इसको अगर डाल देंगे तो खरपतवार उगने का कोई भय भी नहीं रहेगा, खरपतवार कोई उगेगा नहीं। पेस्ट मतलब पॉट इसमें लगता है विल्ट डिजीज वगैरह में, विल्ट और ब्लाइट डिजीज हार्वेस्टिंग इसका कर लेते हैं, मतलब थ्रेसिंग हार्वेस्टिंग करने के चार से छः दिन बाद इसका थ्रेसिंग करके और उठा लेते हैं। इसमें एक आध दो क्रिया की जाती है बेटा, पूछा भी जाता है कभी कभी कि निपिंग की क्रिया, तो इसमें निपिंग की क्रिया बुआई के लगभग तीस से चालीस दिन बाद, कितने दिन बाद बेटा, तीस से चालीस दिन बाद, मतलब ऊपर जो ऊपर की जो कल्ला होता है उसको हटा दिया जाता है, जिससे ब्रांच बढ़े और पौधे की लंबाई ना बढ़ने पाए, मतलब जो उसका ग्रोथ है उसको स्टॉप कर दिया जाता है। तो एक क्वेश्चन कभी कभी एक नंबर पूछ लेता है कि चने में निपिंग क्रिया क्या है, तो ये चीज़ भी आप लोग रिसर्च स्टेशन आप जानते हैं आई ए पी आर जो inter Indian Institute of Pulse Research कहाँ पर स्थित है, कानपुर में स्थित है, ये तो आप लोग जानते होंगे। इसकी अगर हम बात करते हैं उपज का, तो लगभग पंद्रह सौ से दो हज़ार के जी पर हेक्टेयर की दर से, अगर अनइरिगेटेड क्षेत्र है तो आठ सौ से एक हज़ार के जी पर हेक्टेयर की दर से इसमें उपज भी होता है। तो निपिंग की क्रिया ये चीज़ थोड़ा सा आप लोग देख लीजिएगा। तो पैंतीस दिन बाद इसमें पैंतीस से चालीस दिन बाद मतलब ये किया जाता है कि जिससे फूल और फलियाँ इसमें ज़्यादा मात्रा में आएँ, इस सब चीज़ का उसमें भी प्रयोग कर लिया जाता है। तो ये भी इसके लिए प्रमुख रहेगा। तो इसमें बीस से पच्चीस क्विंटल पर हेक्टेयर के दर से इसमें वही मैंने बताया केजी में बता दिया, तो बीस से पच्चीस क्विंटल पर हेक्टेयर के दर से इसमें उपज रहेगा। और तो इसके बाद में फिर अगला बेटा है पी मीन्स मटर। मटर ये भी आ, देखा जाए तो पल्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्रॉप होता है रबी सीजन का। इसका जो बॉटनिकल नेम होता है बेटा वो होता है पाइसम सटाइवम। और ये भी अब जान लीजिए जितना भी लेग्यूम होगा वो सब लेग्यूमिनेसी फैमिली से, जितना भी सीरियल होगा वो सब ग्रेमिनी या पोएसी फैमिली से। तो इसलिए सब आसान, बहुत कुछ चीज़ें कॉमन है जो हर क्रॉप में है, जैसे सोइंग टाइम, जैसे इसमें फैमिली, जैसे कुछ ये सब क्वेश्चन इसमें कॉमन है। अगला देखिए बेटा इसमें उसका वर्जिन प्लेस, तो इसका उत्पत्ति स्थान अलग अलग माना जाता है कि जैसे साउथ यूरोप या वेस्ट यूरोप बहुत क्षेत्रों में इसको भारत भी इसका वर्जिन प्लेस माना जाता है। और इसके देखा जाए तो दो वैरायटी इसमें लगाई जाती है, एक आपका है बेटा गार्डन पी और एक होता है फील्ड पी। मतलब इसमें हॉट हॉटनेस और एक आपका है यहाँ पर वैरायटी। अब इसके अलग अलग दोनों के पाइसम सटाइवम तो दोनों का है बॉटनिकल नेम, लेकिन वैरायटी दोनों का बेटा क्या है, चेंज है। तो इसको एक टेबल पी और गार्डन पी दोनों में अंतर भी है। अगर हम देखेंगे बेटा कि इसका जो फील्ड पी हम बात करते हैं, तो अगर यहाँ पर हम देखते हैं सबसे पहले फील्ड पी के बारे में देखते हैं तो पाइसम सटाइवम वैरायटी इसका होता है, इसका होता है अरवेंस, इसकी वैरायटी होती है और ये लाल रंग के इसमें फूल आते हैं तथा दाने ये छोले या हरा हरा चारा के रूप में या हरी खाद के रूप में इसका उपयोग किया जाता है, इसके लिए इसको उगाया जाता है। जबकि वहीं पर जो गार्डन पी होता है उसको आप आसानी से इसमें ब्रिंकल्ड सीड्स होते हैं और जो दाल वाल के रूप में इसका उपयोग आसानी से किया जाता है। अगर आप देखेंगे इसका जियोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन के रूप में अगर आप देखें तो जियोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन में इसकी अगर आप देखें तो वही चीज़ चाइना, रसिया, इंडिया इन सब देशों में ज़्यादातर किया जाता है। उत्तर प्रदेश में अगर सॉरी भारत में अगर देखें तो मेनली उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार इन क्षेत्रों में ज़्यादातर इसकी खेती की जाती है। ज़्यादातर ज़्यादा खेती इसकी उत्तर प्रदेश लगभग पचहत्तर परसेंट क्षेत्रों में इसकी खेती की जाती है। इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंस की बात अगर इकोनॉमिक इंपॉर्टेंट की बात करते हैं तो इसका कई सारा इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस है जो इसका एक आर्थिक महत्व आप कह सकते हैं, क्योंकि इसका दाल के रूप में इसका उपयोग करते हैं, ग्रीन मैन्योर के रूप में भी इसका उपयोग करते हैं, सब्जी बनाने में भी इसका उपयोग करते हैं, उसके बाद में दाल बनाने में भी इसका उपयोग करते हैं। इसमें बेटा अगर देखें तो प्रोटीन लगभग twenty twenty two point five percent, इसमें फैट देखें तो one point eight percent, carbohydrate देखें तो बेटा sixty two point one percent ये इसमें कार्बोहाइड्रेट भी होता है। सॉइल रिक्वायरमेंट की बात देखते हैं तो वही लगभग लो सॉइल इसके लिए बहुत डीप लोम या लोम इस तरीके से सॉइल इसके लिए बहुत पर्याप्त रहता है। लगभग क्रॉप के लिए वही पल्स के लिए एक ही प्रकार का सॉइल। अगर देखते हैं बेटा क्लाइमेट रिक्वायर की बात करते हैं तो एक कूल सीजन की क्रॉप है जिसमें मॉडरेट टेम्परेचर की आवश्यकता होती है। और इस तरीके से अगर वैरायटी की बात करते हैं तो वैरायटी इसमें सबसे फेमस वैरायटी आप लोग जानते हैं रचना है, जिसका लगभग पच्चीस सॉरी बीस से पच्चीस क्विंटल पर हेक्टेयर से है, जैसे अर्पणा है, जैसे आदर्श है, विकास है, प्रकाश है, अमन है, ये सब इसके प्रमुख वैरायटियाँ हैं, इसको आप देख सकते हैं। अगर हम देखें कल्चर प्रैक्टिसेस में क्या करते हैं तो कल्चर प्रैक्टिसेस में लैंड प्रिपरेशन वही चीज़ कि ऐसा लैंड हो जिसका पी एच सिक्स पॉइंट जिसका पी एच क्या हो सिक्स पॉइंट फाइव के लगभग नियर अबाउट में हो। और इस तरीके से आप देखेंगे इसको आसानी से तैयार करने और टाइम आप सोइंग की बात करते हैं तो लगभग वही पंद्रह अक्टूबर से पंद्रह नवंबर के समय इसको आप आसानी से तैयार कर सकते हैं, वही समय इसके लिए बहुत पर्याप्त होता है। मेथड आप सोइंग तो ड्रिलिंग इसके लिए बहुत अच्छा मेथड है, ड्रिलिंग मेथड के द्वारा आप कर सकते हैं। स्पेसिंग देखें तो तीस गुणे दस सेंटीमीटर या पैंतालीस गुणे दस सेंटीमीटर रखते हैं। सीड रेट की अगर बात करते हैं तो लगभग इसमें सामान्य तौर पर पचास से साठ से सत्तर के जी होता है, लेकिन इसमें पचास से पंचानवे के जी तक ही है। सीड ट्रीटमेंट की बात करते हैं तो इसका थायराम के द्वारा इसका seed treatment at the rate टू से थ्री ग्राम पर के जी सीड की दर से कर लेते हैं। हालांकि ये लेग्यूम क्रॉप है तो इसका राइजोबियम कल्चर के द्वारा भी इसका इंक्यूबेटेड कर लेते हैं बिफोर शोइंग अप क्रॉप। तो इस तरीके से इसका भी आप कर लेते हैं। मैनुअल फर्टिलाइजर की बात करते हैं तो ये भी लेग्यूम क्रॉप है, इसलिए अगर इसमें एफ I am डालना है तो आठ से दस टन एफ I am पहले डाल देंगे, बीस से पच्चीस किलोग्राम नाइट्रोजन का उपयोग करेंगे, चालीस से पचास के जी फास्फोरस और पचास के जी के तक पोटास का प्रयोग इसमें कर देते हैं। इरीगेशन की अगर बात करते हैं तो बेटा इसमें जो फर्स्ट शुड भी अगर आफ्टर सोइंग तो सेकंड सोइंग के समय भी कर सकते हैं फर्स्ट इरीगेशन, और सात से आठ दिन बाद भी कर सकते हैं, और लगभग बारह से पंद्रह दिन के अंतराल पर इसका सिंचाई, छः से सात सिंचाई, लेकिन बहुत ज़्यादा सिंचाई की आवश्यकता है, इसमें नमी प्रॉपर बनी रहे, हल्की सिंचाई देने की आवश्यकता होती है। बीडिंग की बात करते हैं तो लगभग उसी तरीके से सबका पेंडामिथिलिन वगैरह डाल लीजिए, प्री इमरजेंस दवा थर्टी ई का तो as rate one K G per hectare के दर से, तो यहाँ पर प्री इमरजेंस से कोई खरपतवार ही नहीं जमेगा। अगर जमता है तो निकाई गुड़ाई भी बीस से पच्चीस दिन के तो सब कॉमन समय भी हार्वेस्टिंग करके जब पॉड इसका येलो हो जाए तो उसके लिए क्या करते हैं, हार्वेस्ट कर लेते हैं, और हार्वेस्ट करके फिर दो चार छः दिन के लिए छोड़ करके फिर उसका थ्रेसिंग करके उससे आप ले लेते हैं। National institute of for pulse research जो आप जानते हैं, Indian institute of pulse research Kanpur, वहाँ पर इसकी खेती, सॉरी यहाँ पर इसका रिसर्च स्टेशन है या मेन पल्स रिसर्च स्टेशन, इसका भी गुजरात स्टेट में भी है। अगर इसके हम बात करते हैं बेटा कि उपज की बात करते हैं तो उपज इसमें प्रमुख तौर पर 20 से 25 क्विंटल पर हेक्टेयर के दर से, और अगर गार्डन पी है तो वो लगभग सौ से 125 क्विंटल पर हेक्टेयर के दर से इसका उत्पादन कर लिया जाएगा। बेटा हम लोग एक दो ऑयल सीड के बारे में देखते हैं। ऑयल सीड में सबसे महत्वपूर्ण है बेटा रैप सीड में, जिसको मस्टर्ड कहते हैं। ऑयल कंटेंट की बात करते हैं जिसमें प्रमुख तौर पर ऑयल मिल सके तो रबी सीजन के लिए ऑयल में अगर देखें तो सबसे ज़्यादा उगाया जाने, सबसे ज़्यादा अगर खेती किया जाता है तो उसका किया जाता है रैप सीड मिस मस्टर्ड का, रैप सीड मिस ब्रेस्का कंप्रेटिसिस या ब्रेस्का जामन का, दो इसके बॉटकल भी रैप सीड या मस्टर्ड दोनों किया जाता है। फैमिली जो बेटा होगा इसका कुर्सीफेरी फैमिली से बिलोंग करता है। जितने भी इसमें जो भी सरसों राई ये सब जितने आते हैं ये सब बेटा ये सब कुर्सीफेरी फैमिली से ही बिलोंग करते हैं। अगर हम इसके उत्पत्ति स्थान की बात करते हैं तो दक्षिणी पश्चिमी एशिया, चीन एवं भारत भी इसका माना जाता है। कुछ एरिया में इसको पाकिस्तान या चाइना भी मस्टर्ड का इसका हम कह सकते हैं कि वर्जिन प्लेस है। अगर इसके बारे में बात देख ले तो दलहन या राजस्थान के प्रमुख जो तिलहनी, सॉरी दलहनी, तिलहनी, तिलहनी फसल के रूप में माना जाता है। इसकी खेती हल्की लवणीय क्षारीय मृदा में आसानी से आप क्या कर सकते हैं। भारत में अगर देखा जाए तो प्रमुख रूप पर भारतीय सरसों जिसका हम ब्रेसिका जमनिका के नाम से जानते हैं, जिसकी खेती करते हैं। अगर इसके हम टेस्ट वेट की बात करते हैं तो पाँच से छः ग्राम इसका टेस्ट वेट ही रहता है। अगर भारत में देखते हैं कि इसका क्षेत्रफल और उत्पादन के दृष्टिकोण से राजस्थान का जो पहला स्थान है, इसमें जहाँ ज़्यादातर तिलहनी खेती यहाँ पर किया जाता है। और इस प्रकार से देखा जाए कुछ चीज़ें अगर महत्वपूर्ण अगर हम देखें तो इसमें जैसे कहते हैं कि सरसों में जो सरसों के तेल में तीव्र गंध आता है तो किसमें होता है उसमें आइसोथियोसाइनेट के कारण इसमें महक उत्पन्न होता है या गंध कह सकते हैं कि आप आता है। तो ये चीज़ भी आपका थोड़ा सा ध्यान में रखना है। आगे यहाँ पर अगर देखते हैं तो ब्रेस्का जावानिका, इसकी भी खेती जो राई या राया या लाहा के नाम से भी इसको जाना जाता है। इसका प्लांट जो लगभग नब्बे से दो सौ सेंटीमीटर तक लंबाई तक इसका पौधा होता है। और इस तरीके से प्लांट के इसका जो रूट वो काफ़ी गहराई तक जाता है। और इस तरीके से ये भी जियोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन में मैंने बता दिया बेटा कि कहाँ कहाँ पर इसकी खेती उत्तर प्रदेश, भारत में खासकर राजस्थान में इसकी खेती की जाती है। इकोनॉमिक इंपॉर्टेंट में अगर देखें तो ये मेजर क्रॉप है। ऑयल सीड का मतलब इस भारत का रबी सीजन के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण फसल है। और जो आप कह सकते हैं कि तेल का जो खाने वाला तेल, इसके उत्पादन की बात बात करें तो सबसे ज़्यादा सरसों से ही उत्पादन इसका हो सकता है। कैटल फीड के रूप में भी इसका उपयोग किया जाता है, कैटल या मैनोर के रूप में भी इसमें, क्योंकि इसकी जो खली होती है, जो केक होता है, इसमें 5.2 percent nitrogen, 1 percent phosphorus and 1.4 percent potash की मात्रा होती है। रैप सीड में अगर देखें बेटा तो लगभग बयालीस परसेंट तक इसमें ऑयल की भी मात्रा होती है। और इस तरीके से मस्टर्ड की अगर बात करें तो लगभग अड़तीस से चालीस परसेंट उसमें भी तेल की मात्रा होती है। तो इस तरीके से वेजिटेबल ऑयल के लिए बहुत ही फेमस होता है। सॉइल रिक्वायरमेंट इसके लिए भी लाइट या मीडियम अभी लोम सॉइल इसके लिए बहुत ही पर्याप्त, बहुत ही अच्छी सॉइल होती है। अब यहाँ पर ये क्लाइमेट रिक्वायरमेंट की बात करते हैं तो कूल सीजन की क्रॉप है, तो इसमें इसके क्रॉप के लिए अगर हम टेम्परेचर की बात करते हैं लगभग अठारह से पच्चीस डिग्री सेल्सियस तापक्रम इसके लिए बहुत ही बेस्ट होता है, वो इसके लिए अच्छा है। और अगर हम वैरायटी की बात करते हैं तो मस्टर्ड या रैपसीड इसका अगर या तारामीरा की बात करते हैं तो अलग-अलग इसके वैरायटीज़ हैं जिसके बारे में आप लोग देख सकते हैं। इसको भी आप आसानी से पढ़ लीजिएगा कौन-कौन से वैरायटीज़ इसमें प्रमुख तौर पर हैं, जो इसके बारे में भी आप देख लीजिएगा क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण वैरायटीज़ इसमें, जैसे कल्चरल प्रोड्यूसर्स, लैंड प्रिपरेशन किस तरीके से आप भूमि की तैयारी करेंगे, कैसा भूमि हो और भूमि की तैयारी अच्छी तरीके से कर लें, भुरभुरी कर लें, उसके बाद तीन चार बार अच्छी तरीके से जुताई कर लें। सोइंग टाइम की बात करते हैं तो पंद्रह से पच्चीस अक्टूबर बहुत ही अच्छा टाइम होता है सोइंग के लिए, खासकर मेथड आप सोइंग ड्रिल मेथड से कर सकते हैं। स्पेसिंग की बात करते हैं तो पैंतालीस सेंटीमीटर के लगभग दूरी इसमें मेंटेन करना चाहिए। सीड रेट की बात करते हैं तो लगभग साढ़े तीन से चार के जी पर हेक्टेयर की दर से इसमें सीड सीड रेट भी उपयोग करना चाहिए। सीड ट्रीटमेंट की बात करते हैं तो लगभग इसमें इसमें देयर आफ्टर आप captan at the rate three gram पर के जी सीड के सहायता से इसको आप सीड रेट हिस्सा कर सकते हैं। मैनुअल फर्टिलाइजर्स की अगर बात करते हैं तो लगभग नाइट्रोजन इसमें twenty five K G per hectare, phosphorus fifty K G और पोटास इसमें इसमें सल्फर थोड़ा सा आपको देना चाहिए। अगर मैनोर की बात करते हैं तो लगभग टेन टन या टेन से ट्वेंटी टन पर हेक्टेयर की दर से बहुत ही पर्याप्त है, उसको आप दे सकते हैं। कब कब इसमें कितना देना चाहिए, पहले ट्वेंटी फाइव फिर ट्वेंटी फाइव फिर फिफ्टी के जी इतना आप दे सकते हैं। तो लगभग वही चीज़ आप बेसल के रूप में पच्चीस K G nitrogen, twenty five K G phosphorus per hectare की दर से इसमें आप दे सकते हैं। एट ये उसके आप क्या नाम है स्विंग टाइम के संदर्भ में ये चीज़ भी। इरिगेशन इसमें लगभग फर्स्ट इरिगेशन 20 से 25 दिन बाद इसमें कर देना चाहिए, ये ही बहुत ही महत्वपूर्ण इरिगेशन। उसके बाद में फ्लावरिंग के जस्ट पहले इसमें इरिगेशन करने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता नहीं है, लेकिन एक सौ दो सिंचाई इसके लिए करना चाहिए। इंटरकल्चर बेडिंग लगभग तीस दिन बाद इसमें इंटरकल्चर कर देना चाहिए। खरपतवार का नियंत्रण अच्छी तरीके से कर देना चाहिए। डिजीज और पेस्ट इसमें आपको हार्वेस्टिंग लगभग इसमें पचहत्तर परसेंट दाने उसके जब मैच्योर हो जाएँ तो आप उसका मॉइस्चर लगभग फोर्टी परसेंट तक ही रहे, तब इसका सिंचाई सॉरी कटाई कर देना चाहिए। अगर हम उपज की बात करते हैं लगभग पंद्रह सौ से अट्ठारह सौ के जी पर हेक्टेयर इसका उपज होता है। और अगर हम रैप सीड का मस्टर्ड की बात करते हैं तो लगभग दो हज़ार से बाईस सौ के जी ये लगभग उसका हो जाता है। ऐसे आपका लैंड सीड इस तरीके से ये आपके क्रॉप जो मुख्य तौर पर इसमें आते हैं। और आप भी आपका सनफ्लावर, सनफ्लावर में भी लगभग कोई चीज़ वैरायटी वगैरह आपको थोड़ा सा अच्छी तरीके से देख सकते हैं। बेटा इसका हम पीडीएफ भी डाल देंगे, आप लोग पीडीएफ भी अच्छी तरीके से इसको पढ़ लीजिए। तो ये सारे क्रॉप्स आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, जितना क्रॉप अभी तक हम बताएँ। शुगर क्रॉप, गन्ना, गन्ना की खेती, इसको भी आप लोग एक बार थोड़ा सा चलते देख लीजिए कि शुगर क्रॉप में, कि शुगर क्रॉप में सबसे पहला मेन क्रॉप है शुगर केन। शुगर केन एक बहुत ही महत्वपूर्ण क्रॉप है जिसका सिकरम ऑफिसिनेरम बॉटनिकल नेम है, जो ग्रेमनी फैमिली से बिलोंग करता है। इंडिया इसका वर्जिन प्लेस अगर हम देखें तो इंडिया माना जाता है। और अगर इसका हम देखें क्लासिफिकेशन के रूप में तो कल्टीवेटेड शुगर केन, तो इसको शुगर केन ऑफिसिनेरम या शुगर सॉरी सेकेरम ऑफिसिनेरम, इसी की खेती सबसे ज़्यादा की जाती है। और सेकेरम ऑफिसिनेरम या इसकी खेती बहुत ज़्यादा मात्रा में नहीं की जाती है। उसके बाद में फिर आपका आता है सेकेरम बारबेरी या सेकेरम साइनेंसी, ये सब प्रजातियाँ इसके रूप में साइनेंसिस, इसका भी खेती प्रमुख तौर पर भारत में की जाती है। तो अगर देखें तो सेकेरम ऑफिसिनेरम, तो इसको हम नोबल केन के नाम से जानते हैं, जो आपका ट्रॉपिकल क्षेत्र होता है उस क्षेत्रों में इसको उगाया जाता है और भारत में इसी खेती के मुख्य रूप से खेती, खेती की जाती है। यह गन्ना मिठास और रसीला के रूप में होता है, चबाने के लिए ज़्यादातर होता है। शर्करा भी इसमें अधिक मात्रा में पाई जाती है। तो ये भी आप कह सकते हैं इसका जो क्रोमोसोम नंबर होता है वो टू एन बराबर एट्टी होता है। इसको हम सिकरम बारबेरी या भारतीय गन्ना भी कहलाता है। या तना इसका पतला होता है, छोटा और मीठा होता है। उसके बाद में सिकरम साइनेंसिस इसका भी होता है, ये आपका एक चाइनीज़ गन्ना के रूप में माना जाता है। ये गन्ना लंबा, पतला और मोटा भी आ, होता है। इसकी पत्तियाँ जो होती हैं वो चौड़ा होती हैं। आगे कुछ और प्रजातियाँ हैं जैसे आपका इसको स्टेनियम ये आपका होता है, या आपको रोबिस्टक होता है। ये सब जंगली प्रजातियों के रूप में भी इसको माना जाता है। अब इसका अगर हम बात करते हैं बेटा डिस्ट्रीब्यूशन के रूप में, तो पूरे वर्ल्ड में इसका खेती किया जाता है, जैसे इंडिया, क्यूबा, चाइना, इन सब क्षेत्रों में इसके प्रमुख तौर पर ब्राज़ील, मैक्सिको, वर्ल्ड में इन सब क्षेत्रों में इसकी खेती। इंडिया में अगर देखें तो first rank of sugar cane production में इन वर्ल्ड, पूरे देश में इसका, पूरे विश्व में फर्स्ट स्थान, फर्स्ट इसका रेंज है। तो इस तरीके से खेती की जाती है। भारत में अगर देखें तो भारत में प्रमुख तौर पर उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा गन्ने की खेती की जाती है, मध्य प्रदेश में की जाती है और उसके बाद हरियाणा, पंजाब, महाराष्ट्र इन क्षेत्रों में भी गन्ने की खेती की जाती है। अगर इसका इंपॉर्टेंट बात करते हैं तो इकोनॉमिक इंपॉर्टेंट गन्ने की एक ऐसा क्रॉप है जिसका हर एक पार्ट यूजेबल है। हर एक पार्ट मतलब शुगर का जूस से लेकर के उसके अगोला, उसके पार्ट प्लांट सब चीज़ उसका वो है। उसे चीनी बनाते हैं, उससे आप गुड़ बनाते हैं। इसका बियर या शराब बनाने में भी इसका मोलेसिस या फिर खेतों में इसका कंपोस्ट बनाने के लिए या उसका अगोला पशुओं के लिए हरे चारे के रूप में या उसकी पत्तियाँ जलाने के रूप में, छप्पर बनाने के लिए, ये सब कई सारे इसके इंपॉर्टेंस हो सकते हैं। सॉइल रिक्वायरमेंट अगर बात करते हैं तो इसके लिए मीडियम सैंडी या क्ले लोम सॉइल इसके लिए हैवी या हैवी ब्लैक सॉइल इसके लिए बहुत ही अच्छी सॉइल मानी जाती है। यहाँ पर अच्छा पीएच की अगर बात करते हैं तो लगभग छः से सात पीएच इसके लिए बहुत ही ऑप्टिमम पीएच रहता है। क्लाइमेट की अगर बात करते हैं तो क्लाइमेट भी इसके लिए अट्ठाईस से सैंतीस डिग्री सेल्सियस इसके लिए अच्छा रहता है, जिसमें अच्छा ग्रोथ कर सकता है। मतलब एबव टेम्परेचर अगर फिफ्टी से ज़्यादा हो तो थोड़ा सा दिक्कत है, ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस कम तो उसमें भी। वैरायटीज़ की बात देखते हैं तो इसमें सी ओ सात सौ पचहत्तर, उसके बाद में सी ओ आठ सौ जीरो छः, सी ओ सात सौ इकहत्तर, ऐसी प्रजातियाँ इसमें उगाई जाती हैं जो आपको मेन माना जाता है। अगर कल्चरल प्रैक्टिस में भूमि की तैयारी करते हैं, टाइम आप देखिए इसमें दो टाइम पर इसकी हम बुआई करते हैं बेटा। एक तो होता है शरदकालीन गन्ने की बुआई, एक होता है बसंतकालीन गन्ने की बुआई। जैसे जो शरदकालीन गन्ने की बुआई होता है अक्टूबर नवंबर में होता है, बसंतकालीन गन्ने की बुआई जो होता है जो स्प्रिंकलर प्लांटिंग बोलते हैं जिसको जनवरी फरवरी में किया जाता है। इस तरीके से जो वो फसलें होती हैं वो दस से बारह मंथ की होती हैं, जो शरदकालीन गन्ने की बुआई जाती है लगभग पंद्रह मंथ की फसलें हो जाती हैं। अधसाली में भी किया था, जो जून जुलाई में किया था, जो लगभग अट्ठारह मंथ असाली के रूप में इसको हम मानते हैं। इन सब क्षेत्रों में भी किया था सिलेक्शन ऑफ प्लांटिंग मटेरियल, इस तरीके से कि सेट्स वगैरह का जो बुआई के लिए प्रमुख तौर पर उपयोग करेंगे, method of sowing, drying method या बेट मेथड, अलग अलग प्लांटिंग के मेथड्स का भी उपयोग कर लेते हैं। इसमें प्लांटिंग टेक्निक क्या होता है, एंड टू एंड, मतलब एक जो सेट्स हो इसमें एंड टू एंड जहाँ पर एक खत्म हो वहाँ से फिर दूसरा शुरू करते हैं, एंड टू एंड होता है। ओवर होता है, मतलब जैसे एक यहाँ पर एक यहाँ पर, ऐसे इस तरीके से ओवर, या आपका जो स्लैंट टेक्निक होता है उससे भी आप कर लेते हैं। या ट्रांसप्लांटिंग अगर आप देखें कि उसका टेक्निक तो आठ से जो सीड बेड बनाते हैं लगभग आठ मीटर चौड़ाई और लगभग एक दशमलव पाँच मीटर उसका लंबाई, इस तरीके से सेट बनाकर स्पेसिंग इसमें थोड़ा सा दूर रखते हैं। इसमें दो रो के बीच में लगभग सौ से एक सौ बीस सेंटीमीटर का डिफरेंस रखा जाता है। इसके लिए सीड रेट की अगर बात करते हैं तो लगभग तीस से पैंतीस हज़ार इसमें नॉर्मल अगर थ्री आई के मतलब तीन बड़ के अगर केन है तो तीस से पैंतीस हज़ार गन्ने की आवश्यकता इसमें होती है। सीड ट्रीटमेंट इसमें ज़्यादातर हम जो करते हैं वो एगलाल की सहायता से करते हैं, क्योंकि काटने के बाद इसको अच्छे तरीके से डीप करके एगलाल में, और एगलाल कितना 500 ग्राम पर 100 लीटर वाटर में इसको घोल करके या hot water treatment, lime water treatment इस तरीके से करके और फिर उसका उपचार कर लिया जाता है। मैनुअल फर्टिलाइजर की अगर बात करते हैं तो इसमें 20 से 25 टन लगभग इसमें एफ I am का उपयोग कर दिया जाता है। नाइट्रोजन लगभग ढाई सौ के जी, पोटास लगभग इसमें सौ से एक सौ पच्चीस के जी, फास्फोरस इसमें सौ से एक सौ पच्चीस के जी तक आवश्यकता होती है। इरिगेशन इसके लिए बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है, लगभग पंद्रह से सोलह सिंचाई की आवश्यकता होती है। लगभग कह सकते हैं कि सिक्सटी मिलीमीटर जल की आवश्यकता इसमें हंड्रेड सेंटीमीटर के लगभग जल की आवश्यकता इसमें होती है। इंटरकल्चर जो बिडिंग, इसमें खरपतवार नियंत्रण बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बुआई के तीन से चार दिन, तीन से चार सप्ताह बाद इसमें आप निकाई गुड़ाई कर सकते हैं, या आप बुआई के दूसरे तीसरे सप्ताह से भी बाद उसमें आप ब्लाइंड होइंग भी कर सकते हैं।
इसकी भी ज़रूरत होती है। तो इसलिए चार पाँच इसमें एट्राजिन और एट्राजिन की भी आप या पेंडामेथ्रिन का आप उपयोग कर सकते हैं। इस तरीके से अन्य वीडीसाइड दवाओं का उपयोग करके उनको आप नष्ट कर लेते हैं। इसमें अलग अलग क्रियाएं जैसे टैगिंग, गन्ने को बांधना जिससे गन्ना गिरने ना पाए, उसके बाद में फिर वैपरिंग या प्रोपिंग, ये सब प्रक्रियाएं भी इसमें की जाती हैं। वो सब इसमें प्रक्रिया भी बना लेते हैं। हार्वेस्टिंग जब ये तैयार हो तो इसको अच्छे तरीके से हार्वेस्ट कर लेना चाहिए। Main sugar cane research station ये आपका जो कोयम्बटूर में है, और कोयम्बटूर जिसमें sugar cane breeding institute at located Coimbatore, Lucknow में Indian Institute of sugar cane research जो इस्टेब्लिश्ड इन 1952 वहाँ पर हुआ है। अगर इसके अगर उपज की बात करते हैं लगभग 70 टन इसका उपज माना जाता है। तो ये शुगर केन के क्रॉप में भी आता है, ये आपके मेन क्रॉप के रूप में इसको माना जाता है। तो बेटा ये लगभग आपके लिए पर्याप्त है, इसकी आप अच्छे तरीके से तैयारी कर लीजिएगा जो मेन क्रॉप है, और मेन क्रॉप का जो मेन मेन फंडामेंटल चीज़ है इसको मैंने बता दिया, तो आपके लिए बहुत ही उपयोगी होने वाला है। तो बेटा इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।